सो गाइज, अपने आज के इस टॉपिक पे आने से पहले मैं आप लोग को थैंक्स बोलना चाहता हूँ, बिकॉज कल आपके चैनल पे यानी indianAMEvlogs चैनल पे वन के सब्सक्राइबर्स बोले या वन के फैमिली कंप्लीट हो गया है। एंड मुझे बहुत ज़्यादा खुशी इसलिए भी हो रही है क्योंकि आप लोगों को मेरा वीडियोस पसंद आ रहा है, मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है। तो एक कंटेंट क्रिएटर के लिए इससे बड़ा और क्या चाहिए। So keep watching the good content on this channel and आगे आने वाले समय में मैं आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा कंटेंट मैं लाने वाला हूं अपने इस चैनल पे। सो, अगर आप इस चैनल को पहली बार ट्यून किए हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो मैं बता दूं कि मेरा नाम है राजीव रंजन और मैं इस चैनल पे एविएशन से रिलेटेड, व्लॉगिंग से related, travel vlogging, lifestyle vlogging से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं। But mainly aircraft maintenance engineering से रिलेटेड, एमी से रिलेटेड, पायलट से रिलेटेड, एविएशन एक्सीडेंट से related and job vacancies in aviation से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं। तो अगर आपको इन चारों कंटेंट में से कोई सा भी कंटेंट पसंद है तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड नीचे में बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि आगे आने वाले वीडियोस आपको मिलता रहे। तो चलिए अपना आज का टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो पूरे AME सीरीज में सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, जो कि है DGCA AME module exam के बारे में। एंड आप लोग का इस टॉपिक पे बहुत सारा कमेंट भी आता है कि प्लीज़ आप module exam के बारे में वीडियोस बनाओ, module exam के बारे में बताओ, Modules क्या होता है वो बताओ। आज के इस वीडियो में मैं यही सब कुछ कवर करने वाला हूँ। सो बेसिकली ये मॉड्यूल है क्या? तो मॉड्यूल और कुछ नहीं, ये आपका सब्जेक्ट्स है AME course में, जिसमें कि एरोप्लेन का हर चीज़ के बारे में ए टू जेड नॉलेज देने के लिए पढ़ाया जाता है और ये मॉड्यूल बनाया गया है। एंड मैं इस वीडियो में मान के चल रहा हूँ कि आप लोग AME course में एडमिशन ले चुके होंगे या बहुत लोग ऐसे होंगे जो लेने वाले होंगे। तो ये जानना आप सभी लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आखिर ये मॉड्यूल है क्या। बहुत सारे लोग का तो I am sure computer number भी आ गया होगा। तो अगर आपको पता नहीं है कि कंप्यूटर नंबर क्या होता है, जो लोग नए हैं, तो कंप्यूटर नंबर के बारे में मैं वीडियो बना चुका हूँ। जो वीडियो है उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और इधर आई बटन में भी आ रहा होगा, आप जाके वहाँ से देख सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आप लोग का semester exam and module exam को पैरेलली लेके चलूंगा। तो I am sure आप लोग का विजन तो क्लियर होगा कि आप लोग AME course में एडमिशन क्यों लिए हो। आप लोग AME course में एडमिशन इसलिए लिए हो ताकि एक दिन आगे चलकर आप लोग AME बन पाओ, एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर बन पाओ। तो यही AME बनने के लिए, एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर बनने के लिए, एक अच्छा AME बनने के लिए ये सारे Modules को पढ़ाया जाता है। तो मैं आप लोग को बता दूं कि इस module exam को सेमेस्टर एग्जाम से कोई मतलब नहीं है। सेमेस्टर एग्जाम बेसिकली होता है वो आपका कोर्स कंप्लीट करने के लिए, बट ये जो module exam है ये आपका होता है इंजीनियर बनने के लिए, एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर बनने के लिए। और ये जो सेमेस्टर एग्जाम है ये आपके कॉलेज तक ही है, बट मॉड्यूल आप बाहर निकल के भी दे सकते हो। लाइक कॉलेज से पास आउट होके भी आप ये मॉड्यूल दे सकते हो अगर आपका सारा मॉड्यूल क्लियर नहीं हुआ है कॉलेज में रहते हुए तो। तो अभी AME course में टोटल 17 मॉड्यूल देना होता है। 17 मॉड्यूल में से 2 मॉड्यूल ऐसे हैं जो मॉड्यूल 1 एंड टू है फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स, ये इनवैलिड है, ये हम लोग को DGCA AME licencing exam में नहीं देना होता है। तो अब बच गए हैं फिफ्टीन Modules. फिफ्टीन मॉड्यूल में से कौन कौन से Modules हैं वो मैं बताता हूँ। मॉड्यूल थ्री इलेक्ट्रिकल फंडामेंटल्स, जिसमें कि जहाज़ का जो भी इलेक्ट्रिकल सिस्टम से रिलेटेड पढ़ाई है वो बताया जाता है। इलेक्ट्रॉनिक फंडामेंटल्स मॉड्यूल फोर, जिसमें से जितना भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ से रिलेशन है जहाज़ का वो बताया जाता है। Module five digital techniques and electronic instrument systems, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट सिस्टम्स हैं जिससे जहाज़ फ्लाई करता है, लाइक जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स कॉकपिट में लगे रहते हैं उसके बारे में पढ़ाया जाता है। Module six material and hardware, किस चीज़ का जहाज़ बना हुआ है, मटेरियल क्या है, कैसे बना है, क्या है, वो सारा कुछ इसमें पढ़ा जाता है। मॉड्यूल सेवन टूल्स, बेसिकली कौन कौन से हम लोग यूज करते हैं जहाज़ को फिट रखने के लिए, और इसमें बहुत सारे सेफ्टी प्रिकॉशंस इसमें वो पढ़ा जाता है। मॉड्यूल एट बेसिक एरोडायनामिक्स, जहाज़ उड़ता कैसे है, उसके पीछे क्या साइंस है, लिफ्ट कैसे लेता है, थ्रस्ट कैसे मिलता है, और भी बहुत सारे साइंस जो कि मॉड्यूल एट में पढ़ाया जाता है। मॉड्यूल नाइन ह्यूमन फैक्टर, जिसमें कि ह्यूमन का एरर से रिलेटेड पढ़ाया जाता है, लाइक ह्यूमन गलती कहाँ कहाँ कर सकता है। And module ten C A R, basically आपको इसमें एविएशन का रूल्स एंड बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस पढ़े जाते हैं। Module eleven A turbine aeroplane aerodynamics and structure and system, जो टरबाइन इंजन जहाज होते हैं उसमें क्या क्या सिस्टम्स है, कैसे क्या है, वो पढ़ा जाता है। Module eleven B piston aeroplane aerodynamics and structure and system, piston aircraft में जो है वो पढ़ा जाता है। Module twelve helicopter aerodynamics structure and system, helicopter में किस टाइप का स्ट्रक्चर होता है और कैसे कैसे सिस्टम्स काम करते हैं वो पढ़ा जाता है। Module thirteen aircraft aerodynamic structure and system, module fourteen propulsion, module fifteen gas turbine engine, module sixteen piston engine, module seventeen propeller. And I am very sure कि आप लोग कैटेगरी वाइज मॉड्यूल भी जानना चाहते हो कि कौन से कैटेगरी में, लाइक ए वन में, बी वन पॉइंट वन में, बी वन पॉइंट टू में, बी वन पॉइंट थ्री में एंड बी टू में कौन कौन से Modules देने होते हैं। सो कैटेगरी ए वन में कौन कौन से Modules देने होते हैं, तो कैटेगरी ए वन में ये सब Modules देने होते हैं। और ए वन में जो क्वेश्चन का लेवल होता है वो लेवल वन का होता है। इट मीन्स कि सिंपल सिंपल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कैटेगरी बी वन पॉइंट वन में कौन से Modules देने होते हैं, तो कैटेगरी बी वन पॉइंट वन में ये सब Modules देने होते हैं। कैटेगरी बी वन पॉइंट टू में कौन से Modules देने होते हैं, तो कैटेगरी बी वन पॉइंट टू में ये सब Modules देने होते हैं। कैटेगरी बी वन पॉइंट थ्री में कौन से Modules देने होते हैं, तो कैटेगरी बी वन पॉइंट थ्री में ये सब Modules देने होते हैं। कैटेगरी बी टू में कौन से Modules देने होते हैं, तो कैटेगरी बी टू में ये सब Modules देने होते हैं। तो अगर ए वन को छोड़ के बाकी सबका अगर बात करें B one point one, B one point two, B one point three and B two का, तो इसमें लगभग लेवल टू एंड लेवल थ्री के क्वेश्चंस आते हैं। बट कुछ कुछ सब्जेक्ट्स है जो एवियोनिक्स का सब्जेक्ट है बट बी वन को भी देना होता है तो उसमें लेवल वन और टू का ही क्वेश्चन आता है। और हाँ जी, अगर आपको एमी बनना है तो आपको इन सारे Modules को दस साल के अंदर क्लियर करना होता है। जो Modules का वैलिडिटी डेट है वो दस साल के अंदर क्लियर करना होता है। तो आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो ये पूछेंगे कि हम ये मॉड्यूल, और बहुत सारे लोगों ने पूछा भी है कि हम ये सारा Modules कब से देना स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं बता दूं कि जब आपका कंप्यूटर नंबर आ जाए तो उसके बाद से आप ये module exam देने के लिए एलिजिबल हो। एंड ये जो module exam होता है ये आपके कॉलेज में, आपके इंस्टीट्यूट में नहीं होता है, ये DGCA का ऑनलाइन सेंटर होता है, वहाँ पे एग्ज़ाम को कंडक्ट किया जाता है। एंड आपको सेंटर कहाँ चाहिए वो आपके ऊपर डिपेंड है। इसमें सेंटर चॉइस आपको दिया गया है कि आप किसी दो सेंटर को चुन सकते हैं, लाइक पटना, कोलकाता, मुंबई, दिल्ली। बट इसमें से जो आप सेंटर पहला डालते हो वो मेनली आपको प्रेफर किया जाता है। एंड इसमें कोई भी एग्ज़ाम पास करने के लिए, कोई भी module exam पास करने के लिए आपको मिनिमम 75% मार्क्स चाहिए होते हैं। अगर आपके कोई भी एग्ज़ाम में 75% मार्क्स नहीं आते हैं, उससे कम आते हैं, तो आप फेल के categories में काउंट होते हैं। एंड आप में से बहुत सारे लोग ये पूछ रहे थे कि अगर हम फेल हो जाएंगे तो क्या होगा, अगर module exam फेल हो गए तो क्या होगा। तो अगर आप किसी भी मॉड्यूल में फेल हो गए हो एक बार, तो उस मॉड्यूल को आप नेक्स्ट सेशन में दोबारा दे सकते हो। बट अगर आप उसी मॉड्यूल को तीन बार लगातार कंसेक्यूटिव अटेम्प्ट करने के बाद फेल होते हो तो आपको पर्टिकुलरली वो मॉड्यूल देने के लिए एक साल का बैन होता है। बट इसके अलावा जो दूसरे Modules हैं वो आप दे सकते हो। बट जिस मॉड्यूल में आप लगातार तीन बार फेल किए हो वो एक साल खत्म होने के बाद ही आप उसको फिर से एलिजिबल हो देने के लिए। एंड अगर बात किया जाए एग्जाम सेशंस का, तो एक साल में टोटल चार सेशंस होते हैं DGCA exam के। और अगर बात किया जाए कि हम एक बार में कितना Modules फिलअप कर सकते हैं, तो मैक्सिमम एक बार में आप चार Modules ही फिलअप कर सकते हैं। सो गाइस, कोई भी मॉड्यूल का आप तैयारी कर रहे हो तो उसको अच्छे से बुक्स फॉलो करो, क्वेश्चन फॉलो करो, अच्छे से थरली उसको प्रिपेयर करके ही module exam देने के लिए आप जा सकते हैं। आई होप आपको Modules एंड module exam से रिलेटेड सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। और इसके बावजूद भी अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में अपना डाउट पूछ सकते हो। ये रहा मेरा इंस्टाग्राम का लिंक, आप यहाँ भी पूछ सकते हो। एंड ये रहा मेरे भाई का इंस्टाग्राम का लिंक, वो भी एट मॉड्यूल क्लियर कर लिया है, तो उसको भी आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करके उससे भी जो चाहे आप सवाल, जो भी आपका डाउट्स हो वो आप पूछ सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा, बिकॉज इसी से मोटिवेशन मिलता है आप लोग को अच्छे अच्छे वीडियोज़ देने के लिए। एंड अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नए और एक्साइटिंग वीडियो में। Till then do whatever you want to do, do double, but don't trouble anybody. And yes, stay safe, stay healthy, bye bye, take care and see you.